Hello everyone, welcome back to my YouTube channel again. So, दोस्तों, आज मैं आपको badminton के faults के बारे में बताऊंगा. ये वीडियो बहुत जादा interesting होने वाला है, तो आप वीडियो को last तक जरूर देखेगा. तो चलिए, शुरू करते हैं. Rules 13.1 के according, सबसे पहले है service fault. जिसका वीडियो मैंने अल्रेडी बना के रखा है, जिसका लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएगा, या उपर i button में मिल जाएगा. Rules 13.2 के according, सर्विस कराते time, अगर शुर्टल नेट पे लगती है, या सर्विस लाइन से पहले या लाइन से बाहर गिरती है, तो वो fault होगा. या सर्विस रिसीब करते time, रिसीवर का partner अगर शुर्टल को हिट करता है या टच करता है, तो वो भी fault होगा. Rules 13.3 के according, अगर खेलते time, शुर्टल बाउंटरी लाइन से बाहर गिरता है, या फिर नेट पे ही रुख जाता है, तो वो भी fault होगा. या rally के time, शुर्टल रूप से टच हो, या वॉल से टच हो के कोट पे गिरता है, तो वो भी fault होगा. Rally के time, शुर्टल अगर आपके racket को छोड़के, आपके body address या किसी भी equipment से लगकर पार होता है, तो वो fault होगा. या फिर shuttle hit करते time, अगर shuttle racket पे ही फस जाता है, तो वो भी fault होगा. अगर shuttle एक ही player के racket से दोबर लगके पार होता है, तो वो fault होगा. या फिर shuttle एक player और उसके partner दोनों के racket से लगके अगर पार होता है, तो वो भी fault ही होगा. rules 13.4 के according net में अगर आपका racket, body या आपके dress touch होते हैं तो ये भी fault होगा या shuttle hit करते टाइम अगर आपका racket net से पार हो जाता है चाहे वो उपर से हो या नीचे से तब भी वो fault ही होगा यदि player के shuttle hit करते टाइम opponent उस पे चीखे या चिलाए तो वो भी fault के according ही आएगा shuttle को hit करते टाइम अगर shuttle आपके racket में ही hold हो जाता है तो ये भी fault में ही count होगा और यदि shuttle ground से touch होने के बाद उसको hit किया जाता है तो वो भी fault ही होगा अगर कोई player बार-बार अपरात करता है तो loss 16 के according उसको fault दिया जाता है loss 16 मैं आपको next वीडियो में बताऊंगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस पर comment जरूर कीजिएगा तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा तो आप वीडियो को like करे और उसको share करना बिलकुल न बोले तो आप आपसे मिलते हैं next इस interesting वीडियो पर तब तक आप अपना ध्यान रखे और save रहे